रानी पद्मावती जंगलों में गौरा को ढूंढने गई हैं और जब मिल गए हैं गौरा तो क्या कहती हैं पद्मावती, छोटा सा अंश और राजस्थान की मिट्टी की खुशबू आप तक पहुंचेगी इससे। बोली पद्मिनी, गौरा कहता है कि मेरे पास मत आओ, मैं बहुत वो गुस्से में दिखाई देता है। रानी पद्मावती क्या कहती हैं सुनिएगा। बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी अगर तो पीछे पछताओगे, जीते जी रजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो किया कहा उसे माफ करो सेनानी, ये कह गौरा के कदमों में झुकी पद्मिनी रानी। दृश्य देखिए, मेवाड़ राजवंश की आभा गौरा के चरणों में झुक रही है, सेनापति के चरणों में झुक रही है। क्या रिएक्शन गौरा देता है, पूरी परंपरा पूरा वंश लगा दिया सेवा में जिसने, वो नाराज है, कहता है हाय हाय रानी ये क्या करती हो, हाय हाय रानी ये क्या करती हो। गौरा पीछे हट बोला और फिर तो जैसे रजपूती गरिमा का धधक उठाता शोला, महारानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो। बता रहा है इतनी विपरीत परिस्थिति में भी तुम कौन हो, बता रहा है। महारानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो, जब तक गौरा के कंधे पर दुर्जय शीश रहेगा। और ये प्रतिज्ञा भीष्म पितामह के बाद केवल गौरा लेते हैं हिंदी साहित्य में। जब तक गौरा के कंधों पर दुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में देखो समर भवानी, अब खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गौरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर भी धड़ युद्ध लड़ेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रभंजन भी ना रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जागी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है हिंदुस्तानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है हिंदुस्तानी।